मेरे देश के समीदान के कमजोर पक्ष से रूबरू करवाता। आओ मैं आप सब को मेरे कजबे की लक्षमी लुहारन से मिलवाता। एक वक्त के खाने के बाद दूसरे वक्त का उस पे बोज था और जिंदगी की जदो जहेद संगर्श उस पे रोज था। अधेड उमर में वो हथियारों के रूप में अपना गर खीशती थी, गुप्ती, कर्ची, चाकू, कटार, तलवार सब बिनाधार के बेशती थी। हथियार लेने वाले हर आदमी हर लड़के को मुँपर खरी खोटी कह दे दी थी, चंद रुप्यों की एवज में बिनाधार का हथियार वो उने दे दे दी थी। उसकी उदास सी आखें, मायूस से चेरे की तरफ जब कभी मेरी नजर जाती थी, मुझे उस पर महसूस होता था, मेरी सासे भी बेहत रुक रुक गया आती थी। एक रोज फुरसत के लम्हे में मेरी नजर उस पर जाती है, उस दिन की गटना मेरे दिल दिमाग में घर कर जाती है। क्यों उसके ठेले पर एक लड़की जब हथियार लेने आती है, दार करके दूँ या बिना दार कर, लक्षमी इसी सवाल पर आड़ जाती है। लड़की के जाने के बाद में तपाक से बोल पड़ा, ये तो बहुत बड़ी नादानी है और लक्षमी, धार वाला अथियार बेचना तो पूरी तरह से गेर कानी है। इतियास ने जाने कैसा उस दिन मनूस लमा दोराया था, उस दरिन दिन साहाब मुझे एक किलो मेटर तक नंगा दोराया था। पती की रोजरोज की शराब की लत और उसकी मार से में अधमरी हो जाती थी। रोते रोते पता नहीं चलता था साहब, कब रात से सुबह हो जाती थी। तो पहले बाल विवा का बोज फिर पती की मार मेरे साथ मेरे बच्चे दिनरा तो रोते थे और आप तो जानते हो ना साहब, गाओं में तब कहां कोई तलाक होते थे। नजाने कितनी मरतबे दरिंदों की दरिंदगी मेरा शिकार कर गई थी। आज भी लगता है साहब, मैं पैदा होते ही क्यों ना मर गई थी। मैं अपनी आबरू तक ना बचा सकी साहब, इसलिए मैंने अपने अंदर का जमीर मार दिया, हालातों को देखते वे मैंने हथियारों पर अपना जीवन अपना सब कुछ हार दिया। ना सरकार ना कानून ना इनसान अब कभी लड़कियों की हिफाज़त कर पाता है, जब कोई नहीं आता बचाने आबरू लड़की की, तब तब लक्ष्मी का ये हथियार अपना फर्ज निबाता है। नजाने कितनी मासुमों की बिखरी इज़त की फाइलें पुलिस चौकी में बरसों से दूल चाटती है, इसलिए ये लक्ष्मी दार वाला हथियार सरफ और सरफ लड़कियों को बाटती है। लटका दे कोई मुझे बीच बजा, जीते जी मैं अब चैन की सांस नहीं लूँगी और कम से कम इस कजबे में तो एक और लक्ष्मी अब पैदा नहीं होने दूँगी।